Hello everyone, ITI Bharat school YouTube channel दोस्तों आप लोगों का स्वागत है। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं ITI fitter second year वालों की क्लासेस आज से स्टार्ट कर दी गई हैं। इसमें दोस्तों हमारे जो नीमी पैटर्न के जो क्वेश्चंस रहेंगे 500 प्लस क्वेश्चन रहेंगे, वो हम पूरे कवर करेंगे एग्ज़ाम से पहले पहले, ठीक है। आपका कोर्स कंप्लीट करा देंगे। आप इसके माध्यम से क्या करेंगे, आप ज़्यादा से ज़्यादा क्या करें, आप प्रैक्टिस करें, क्योंकि आपके एग्ज़ाम में क्या होगा, जितने भी क्वेश्चंस आएंगे सभी के सभी कहाँ से आएंगे, निमी पैटर्न से ही क्वेश्चन आएंगे। तो आपका एक भी क्वेश्चन मिस नहीं होगा। अगर आप प्रॉपर वे से डेली अगर क्लासेस देखेंगे ना तो आपका कोई भी क्वेश्चन एग्ज़ाम में नहीं छूटेगा cbt exam में। तो आप प्रॉपर वे से क्लास में जुड़ जाइए और जुड़ने से पहले आप क्या करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी ग्रुप में ज़रूर शेयर कर दें। अगर चैनल पर अगर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो क्या करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो आज जो हमारा टॉपिक स्टार्ट हुआ मॉड्यूल फर्स्ट है, जिसका नाम है असेंबली। तो इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस होंगे उनको सबको कवर करने की कोशिश करेंगे। तो क्वेश्चन को हम स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन दोस्तों हमारा फर्स्ट दिया गया, इसमें पूछा गया है जो संकीर्ण कार के लिए किस विशेष फाइल का उपयोग किया जाता है, उस फाइल का आप नाम बताइए। तो जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर करेंगे ऑप्शन नंबर ए उनका करेक्ट आंसर हो, यानी पिलर फाइल इसका राइट आंसर होगा। यानी कि संकीर्ण कार के लिए हम किस फाइल का उपयोग करेंगे, वहाँ पर पिलर फाइल का उपयोग करेंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपकी स्क्रीन पर दोस्तों ये रहा। क्वेश्चन में दोस्तों पूछा गया, अच्छे से देखिए, जो हमारा देगा स्लॉटेड कैसल नट में स्लॉट क्यों दिए जाते हैं, तो क्यों दिए जाते हैं ये पूछा गया। देख सकते हैं चार ऑप्शन से दिए गए, तो जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर करेंगे हमारा ऑप्शन नंबर बी उनका right answer, sorry option number A जो भी करेगा उनका राइट आंसर होगा। यानी जो होता है स्लिप्ड पिन को फिक्स करने के लिए हम क्या करते हैं, स्लोटेड कैसल नट में स्लॉट किए जाते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन चलते हैं। तो अगला दोस्तों क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों दिया गया है। क्वेश्चन में पूछा गया है कि इस जो लिमिट गेज का क्या नाम है, जैसे आप चित्र में देख रहे हैं इस गेज का नाम बताना है। तो जल्दी से कमेंट करें इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो सभी साथी कमेंट करके बताएंगे इसका राइट आंसर। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर करेंगे ऑप्शन नंबर सी उनका करेक्ट आंसर होगा, यानी कि ये होगा प्रोग्रेसिव प्लग गेज इसका राइट आंसर होगा, जो आप चित्र में देख रहे हैं। अगला क्वेश्चन चलते हैं हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर, इस गेज का क्या नाम है, तो जल्दी से बताएं जैसे कि चित्र में दिया गया इस गेज का नाम क्या है। जितने भी स्टूडेंट वीडियो देख रहे हैं, लाइव सेशन पर जुड़े हुए हैं, तो जल्दी से कमेंट करके बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होगा।
तो जो भी साथी इसका राइट आंसर करेंगे ऑप्शन नंबर ए उनका राइट आंसर, यानी इसे बोलते हैं रिंग गेज। इसका क्या नाम है? रिंग गेज, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर ये रहा आपका अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन में पूछा गया है कि यहाँ पर मिलने वाले भागों के बीच गैप की जो जांच करने के लिए किस गेज का उपयोग किया जाता है। तो देख सकते हैं यहाँ पर चार गेज दिए गए हैं, तो उसका नाम बताना है आपको, जल्दी से कमेंट करें सभी साथी। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर करेंगे ऑप्शन नंबर सी उनका राइट आंसर होगा, यानी जिसे हम बोलते हैं फिलर गेज, इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन में दोस्तों दिया गया है, क्वेश्चन को पढ़िए आराम से। इसमें दिया गया है कि स्लिप गेज को साफ करने के लिए किस मटेरियल का उपयोग किया जाता है। तो बताएं इसमें से राइट आंसर कौन सा होगा, कमेंट करके बताएं जल्दी से। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर डी उनका करेक्ट आंसर होगा, यानी कि यहाँ पर हमारा होगा कार्बन टेट्राक्लोराइड जो होता है, ये क्या करता है, स्लिप गेज को साफ करने के लिए मटेरियल के उपयोग में किया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन में दोस्तों दिया है किस सामग्री का सॉरी सो किस सामग्री को चार्ज करने के बाद लैपिंग प्लेट को धोना है। तो किसको धोना पड़ता है, तो जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर। चार ऑप्शन में से किससे राइट आंसर होगा। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर बी उनका राइट आंसर होगा, यानी कि मिट्टी के तेल से क्या करते हैं, सामग्री को चार्ज करने के बाद लैपिंग प्लेट को धोना होता। किस सामग्री से धोना होता, मिट्टी के तेल से, यानी केरोसिन से। इसका right answer option number B होगा। अगला क्वेश्चन चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों दिया है, क्वेश्चन पूछा गया स्लिप गेज को जंग से बचाने के लिए किस सामग्री का उपयोग किया जाता है। तो सामग्री का नाम बताइए जल्दी से कमेंट करके। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर डी उनका राइट आंसर होगा, यानी यहाँ आएगा पेट्रोलियम जेली, इसका राइट आंसर होगा। और दोस्तों ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो मैं आपको बता रहा हूँ, इसका जरूर याद रखना। अगला दोस्तों हमारा क्वेश्चन दिया गया, क्वेश्चन को यहाँ पर देख सकते हैं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हमारा होगा option number A is correct answer होगा, यानी कि जो विशेष आयाम के लिए स्लिप गेज का जो निर्माण करने की प्रक्रिया क्या होता है, इसमें जो होता है सबसे बड़ी स्लिप गेज के साथ क्या करते हैं, ब्रिंगिंग्स शुरू करेंगे। क्या करें, ब्रिंगिंग जो शुरू करेंगे, ठीक है। Option number A is correct answer होगा।
अगला क्वेश्चन दोस्तों आपकी स्क्रीन पर दोस्तों रहा, ये रहा, और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आपके एग्जाम में बिल्कुल हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा, इसलिए आप इसे अच्छे से याद कर लेना। क्वेश्चन में दोस्तों दिया गया है कि इस गेज का क्या नाम है, ये पिछले एग्जाम में कई बार पूछा गया था। जल्दी से बताएं इसका गेज का नाम क्या है। सभी स्टूडेंट बताएंगे इसका राइट आंसर, जल्दी से कमेंट करेंगे। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं हमारा टेन नंबर का ऑप्शन नंबर डी उनका राइट आंसर होगा, यानी कि ये क्या है, एडजस्टेबल स्नैप गेज होगा। जैसे कि आप चित्र में देख रहे हैं ये क्या है, एक एडजस्टेबल स्नैप गेज है, ठीक है, इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन दोस्तों दिया, क्वेश्चन पूछा किस फिनिशिंग प्रक्रिया में जो डायमेंशनल क्यूरेसी की हाई डिग्री होती है, तो किसकी होती है। ऑप्शन से आपकी स्क्रीन पर हैं, तो जल्दी से कमेंट करके बताएं इसका राइट आंसर क्या होगा। जितनी ज़्यादा आप दोस्तों प्रैक्टिस करेंगे उतने ज़्यादा आपको क्वेश्चंस याद हो जाएंगे। तो जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर डी उनका राइट आंसर होगा, यानी कि इसको बोलते हैं लैपिंग जो होता है ये क्या करता है, फिनिशिंग प्रक्रिया में डायमेंशनल एक्यूरेसी की हाई डिग्री होती है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन दोस्तों अगला दिया गया, इसमें पूछा है किस अपघर्षण का उपयोग नरम इस्पात और अलोह धातुओं की लेपिंग के लिए किया जाता है, तो किसका करेंगे, कमेंट करें। तो जो भी साथ इसका राइट आंसर कर रहे हैं हमारा option number D is correct answer होगा, यानी कि क्या होगा, फ्यूज्ड एल्यूमिना इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला दोस्तों क्वेश्चन दिया है, क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िए फिर बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा कि जो लेपिंग प्लेट की सतह जो होती है ग्रू ग्रूवेस क्यों प्रदान किए जाते हैं, तो बताएं इसमें क्यों प्रदान किए जाते हैं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हमारा होगा दोस्तों option number C is correct answer होगा, यानी कि हमारा देख सकते हैं अपघर्षण को बनाए रखने के लिए क्या करते हैं, जो ग्रूवेस, ग्रूवेस जो होते हैं इनको लेपिंग प्लेट की सतह पर ग्रूवेस प्रदान किए जाते हैं। क्यों किए जाते हैं, ये अपघर्षण को बनाए रखने के लिए, ठीक है। इसका राइट आंसर कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर सी। इसको आप अच्छे से याद रखना क्योंकि ये आपकी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ठीक है। अगला क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन हमारा अगला दिया है, क्वेश्चन में पूछा गया कि सरफेस जो हार्डिंग करने की विधि का क्या है। तो जैसे आपको यहाँ एक चित्र दिया गया, ये सरफेस हार्डिंग करने की एक विधि है, तो ये क्या है इसके बारे में आपको बताना है। तो चित्र में दिया गया, तो जल्दी से बता दें इसका राइट आंसर। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं हमारा चौदह नंबर का ऑप्शन नंबर बी उनका राइट आंसर होगा, यानी कि इसका होगा पैक क्या होगा, कार्बो सिंह इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन चलते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा।
नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया गया है, यहाँ पर देख सकते हैं कि जो सरफेस जो हार्डनिंग करने की विधि क्या है। तो जैसे कि यहाँ पर एक चित्र दिया गया है, इस हार्डनिंग जो सरफेस हार्डनिंग की जो विधि दी गई है इसका आपको नाम बताना है। तो जल्दी से कमेंट करें इसका राइट आंसर। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर हमारा कर रहे हैं ऑप्शन नंबर सी उनका करेक्ट आंसर होगा, यानी कि ये होगा फ्लेमिंग हार्डनिंग विधि जो होती है सरफेस हार्डनिंग करने की विधि, जैसे कि चित्र में दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, क्वेश्चन में दिया गया है 400 डिग्री सेंटीग्रेड के नीचे के तापमान पर कठोरीकृत स्टील को पुनः गर्म करके फिर ठंडा करने की जो प्रक्रिया होती है, ऊष्मा का उपचारण की कौन सी प्रक्रिया है, इसमें आपको बताना है। तो चार ऑप्शन से दिए गए, जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं हमारा ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो, यानी इसे बोलते हैं टेपरिंग बोलते हैं। क्या बोलते हैं? जो 400 डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे तापमान पर कठोरीकृत स्टील को पुनः गर्म करके फिर ठंडा करने की जो क्रिया होती है उष्मा प्रक्रिया, तो इसको बोलते हैं टेम्परिंग बोलते हैं। इसको आप याद रखना, ये आपकी एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। अगला दोस्तों क्वेश्चन दिया जिसमें पूछा गया है कि जो स्टील में जो टेपरिंग प्रक्रिया क्यों की जाती है, ये भी आपके लिए एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो आप बताएं इसका राइट आंसर क्यों की जाती है। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं हमारा ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, यानी कि क्यों करते हैं, कठोरता और टफनेस की को रेगुलेट करने के लिए करते हैं। क्या करते हैं, स्टील में टेपरिंग, ठीक है। इसका right answer option number D होगा। अगला क्वेश्चन चलते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में दोस्तों पूछा गया है, देख सकते हैं यहाँ पर कि स्टील में एनीलिंग का उद्देश्य क्या है, तो उद्देश्य बताना है। तो आपके सामने चार ऑप्शन से दिए गए, इसका राइट आंसर जल्दी से कमेंट करें। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर सी उनका राइट आंसर होगा, यानी कि होगा आंतरिक स्ट्रेस को दूर करने के लिए इसका right answer option number C होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों ये रहा, आपसे पूछा गया, देख सकते हैं यहाँ पर कि इस की का नाम क्या है। जैसे कि आपको यहाँ की दी गई है, इस की का आपको नाम बताना है। तो देख सकते हैं चार ऑप्शन से, कमेंट करें जल्दी से जल्दी इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं हमारा ऑप्शन नंबर कौन सा, बी, तो वो भी राइट आंसर होगा, यानी कि जो फेदर की होती है, जो हमारी क्या है, एक फेदर की है जो चित्र में दी गई है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। अगला दोस्तों क्वेश्चन दिया, क्वेश्चन में पूछा है कुंजी का उद्देश्य क्या है। तो आपके सामने कुंजी दी गई, कुंजी बताना, जो कुंजी होती है उस कुंजी का उद्देश्य क्या है, तो वो बताना। चार ऑप्शन है, आप बताएं इसका राइट आंसर। तो बताएं इसका राइट आंसर।
तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं हमारा option number A is correct answer होगा, यानी कि जो टॉर्क को क्या करते हैं संचारित करने के लिए जो कुंजी का उद्देश्य होता है, क्या करने के लिए, टॉर्क को संचारित करने के लिए, ठीक है। इसका right answer option number A हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपसे पूछा गया है, देख सकते हैं जो की वे टेपर का अनुपात क्या है, ये आपकी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो आप बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होगा चार ऑप्शन में से। जो की वे टेपर होता है उसका अनुपात बताना है, तो जल्दी से कमेंट करें। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं हमारा ऑप्शन नंबर डी उनका राइट आंसर होगा। जो अनुपात होता है जो की वे टेपर का वो होता है वन रेशियो हंड्रेड होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों ये रहा। क्वेश्चन में दोस्तों यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दिया गया है इस की का क्या नाम है, जैसे कि आपको सामने की दी गई, इस की का आपको नाम बताना। तो जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होगा चार ऑप्शन में से। सभी साथी जल्दी से जल्दी कमेंट करेंगे। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर हमारा कर रहे हैं ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। इस की का नाम क्या है, इसे बोलते हैं टेपर संक की बोलते हैं, इसको आप याद रखना और ये आपकी एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, इसको आप ध्यानपूर्वक जरूर याद करके जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन दोस्तों दिया है, क्वेश्चन में दिया है कठोर या भंगुर सामग्री पर जो स्व टैपिंग के लिए किस मेटल स्क्रू उपयोगी है, तो उस क्या बताना है किस प्रकार के मेटल स्क्रू का उपयोग किया था, स्क्रूज। तो उसमें से चार ऑप्शन दिए गए, आप बताएं इसका राइट आंसर, जल्दी से कमेंट करें। तो जो भी साथ इसका राइट आंसर कर रहे हैं हमारा option number B is right answer. ऐसे होता है थ्रेड कटिंग, इसमें क्या करते हैं थ्रेड कटिंग जो होता है ये मेटल स्क्रू का उपयोग करते हैं। किसमें करते हैं हम, थ्रेड कटिंग में करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये आ रहा है आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन में दोस्तों पूछा गया इस विंग नट्स का उपयोग कहाँ किया जाता है, ये आपके लिए एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो जल्दी से बताएं जो विंग नट का उपयोग कहाँ किया जाता है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हमारा होगा option number C is right answer होगा। इसका उपयोग कहाँ करते हैं हम, ढीला और कस को रिंच के बिना में करते हैं, ठीक है। इसका right answer option number C होगा। तो अगला क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पर दोस्तों ये रहा, आपसे पूछा गया है, देख सकते हैं कि इस गेज का जो है नाम बताना, तो ये आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट है। तो बताएं इसका राइट आंसर क्या होगा चार ऑप्शन में से। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हमारा होगा option number D is correct answer होगा। इस गेज को हम बोलते हैं त्रिज्या गेज, इसका राइट आंसर होगा। तो दोस्तों स्क्रीन पर क्वेश्चन दिया गया अगला हमारा जो क्वेश्चन में दिया गया बाहरी चूड़ी की जो सटीकता की अगर जांच करने के लिए किस गेज का उपयोग किया जाता है, तो उस गेज का आपको नाम बताना वो कौन सा गेज होगा। तो चार ऑप्शन से दिए गए हैं, आप बताएं इसमें से कौन सा करेक्ट होगा। तो जल्दी साथी सभी साथी बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा होना चाहिए।
जल्दी से कमेंट करें, जितने भी स्टूडेंट वीडियो देख रहे हैं सभी कमेंट करके बताएंगे। तो जो भी साथी इसका हमारा राइट आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर यानी बी, उनका राइट आंसर होगा, यानी इसमें थ्रेड रिंग गेज इसका करेक्ट आंसर होगा। कौन सा होगा? थ्रेड रिंग गेज इसका क्या होगा? राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों दिया है, क्वेश्चन को पढ़िए आराम से। इसमें पूछा गया बाहरी व्यास को नापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता। मतलब अगर आपसे मतलब बाहरी अगर व्यास मापना है तो जैसे कि आपको यहाँ चित्र दिया गया, तो इसका आपको नाम बताना वो कौन सा नाम है। तो चार ऑप्शन हैं, चलिए बताएं इसका राइट आंसर चार ऑप्शन में से। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर हमारे कर रहे हैं 27 का डी, उनका राइट आंसर होगा। यानी कहने का मतलब यहाँ पर जो दिया गया स्लिप गेज का उपयोग करके विशेष जबड़ों की जोड़ी को बनाकर हम क्या कर सकते हैं, बाहरी व्यास को नाप सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर एक इस तरह से आपको नाप दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं 28 नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन देखते हैं तो क्वेश्चन में दोस्तों पूछा गया, देख सकते हैं यहाँ पर क्वेश्चन में है कोई जो स्लिप गेज ए की ऊंचाई, मतलब स्लिप गेज ए की ऊंचाई, यहाँ पर जो ए की ऊंचाई ये है स्लिप गेज, ठीक है, ये स्लिप गेज। और जो जो होता है ये हमारा क्या होता है दोस्तों, ये हमारा होता है स्लिप गेज की जो ऊंचाई होती है, जो स्लॉट्स होते हैं ना, इनको बोलते हैं स्लिप गेज की ऊंचाई बोलते हैं। तो ये आपको दी गई ए, ठीक है, ये आपको ए दी गई और आपको साइन 25 का मान दिया गया 0.226 दिया गया, ठीक है, ये दिया गया। और यहाँ पर देखिए दो रोलर दिए गए, ये एक ये रोलर दिया गया, एक ये रोलर दिया गया, ठीक है। अब इन दोनों रोलरों के जो बीच की दूरी है, मतलब इन दोनों रोलरों के जो बीच की दूरी को हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं हम साइन बार बोलते हैं। क्या बोलते हैं? साइन बार। इसको हमेशा याद रखना है, इसको क्या बोलते हैं? साइन बार बोलते हैं। और इसके जो बीच की दूरी दी गई वो कितनी दी गई, दो सौ, दो सौ दी गई, ठीक है। अब आपको निकालना क्या, जो स्लिप गेज की ऊंचाई निकालना, तो हम जानते हैं साइन थीटा बराबर जो हमारा होता है, साइन थीटा जो बराबर होता है, जो साइन थीटा क्या होता है, लंब बटे कर्ण होता है। क्या होता है? लंब बटे कर्ण होता है, ठीक है। साइन थीटा बराबर होता है लंब बटे कर्ण होता है, जिसमें लंब हमारा जो दिया गया दोस्तों, जो लंब हमारा है, तो ये हमारा लंब कौन सा है, तो यहाँ पर जो लंब दिया गया ये हमारा दिया गया ये वाला, मतलब जो क्या दिएगा स्नैप की ऊंचाई जो दिया गया इसको हम लंब मानेंगे, ठीक है। इसके बाद अगर बात करें जो साइन बार जो हमारा दिया गया, साइन बार के जो हमारी लंबाई दी गई, जो साइन बार की क्या दी गई, लंबाई दी गई, इसको बोलते हैं हम कर्ण बोलते हैं। बस अब हमें इसी के अकॉर्डिंग चलना और आराम से इसका आंसर निकालना है। चलो हम आपको बताते हैं आगे कैसे करना है, ठीक है। अब आगे करना क्या है, जैसे साइन, यहाँ देखिए साइन जो हमारा साइन 25 दिया गया, साइन 25 लिख लिया, साइन 25 डिग्री दिया गया। इसके बाद आपको क्या करेंगे, जो स्लिप गेज है ना, स्लिप जो स्लिप गेज है, स्लिप गेज की क्या हो जाएगी, ऊंचाई हो जाएगी, और बटे में आपका जो आ जाएगा, बटे में क्या आएगा आपका आएगा साइन बार। क्या आएगा, साइन बार। यहाँ पर लिख दीजिए साइन बार हो जाएगा, यहाँ पर साइन बार की क्या हो जाएगी, लंबाई हो जाएगी। बस अब आपको उसमें मान रखना, उसके बाद आप आंसर निकाल सकते हैं। तो चलिए आपको बता देता हूँ कैसे करना। तो यहाँ पर देखिए साइन साइन 25 डिग्री बराबर जो हमारा दिया गया है, जो आपके दिए स्लिप गेज की जो ऊंचाई कितनी दी गई, यहाँ पर मैंने आपको बताया स्लिप गेज की जो ऊंचाई है ये कितनी है, ए दिया गया, ठीक है, इसका ए का मान दिया गया। और जो नीचे दिया गया साइन बार की जो, जो ऊंचाई, साइन बार की सॉरी दोस्तों, साइन बार की जो लंबाई दी गई ये कितनी दी गई, 200 दी गई, तो यहाँ नीचे लिख लीजिए 200 लिख लीजिए। अब आप देखिए यहाँ साइन 25 का जो डिग्री का मान दिया गया वो आपको यहाँ पर दिया गया, जैसे यहाँ zero point four two two six दिया गया। अब आपको यहाँ करना क्या है कि जो साइन 25 का मान है उस यहाँ लिखना है zero point four two two six आ जाएगा, ठीक है, ये आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद आपको करना है ए अपॉन में 200 हो जाएगा, ठीक है। अब आपको करना है ए बराबर निकालना, तो यहाँ पर क्या करें, ए बराबर जो निकलेगा यहाँ पर देखिए ए बराबर 200 में इंटू हो जाएगा, क्या हो जाएगा zero point four two, sorry दोस्तों यहाँ पर जो जीरो नहीं आएगा, एक मिनट, चलो अब बताते हैं। यहाँ पर क्या है, पॉइंट होने के बाद 4226 हो जाएगा। अब आपको करना क्या है, इसका और इसका आपस में मल्टीप्लाई करना और कुछ नहीं करना। तो मल्टीप्लाई करने के बाद जो आपका आंसर आएगा option number B is the right answer होगा, यानी कि eighty four point five two M M, four two M M. आप इसको सॉल्व कर गुणा करके देखिए, आपका आंसर आएगा option number B is correct answer होगा, ठीक है। यहाँ तक समझ में आएगा, अपना खुद करना एक दो बार तो आप जल्दी से समझ जाएंगे कि किस तरीके से इसका सॉल्व आएगा, ठीक है। मैंने फार्मूला बता दिया, उस फार्मूले के अकॉर्डिंग करवाएंगे तो आसानी से इसका सवाल हो जाएगा। तो अगला क्वेश्चन चलते हैं। अगला दोस्तों हमारा क्वेश्चन दिया गया जो फिलर गेज के कितने सेट होते हैं इसके बारे में पूछा गया। देखिए चार ऑप्शन हैं, तो इसमें से आपको बताना राइट आंसर कौन सा होना चाहिए। जो स्लिप गेज, जो फिलर गेज के सेट्स होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं ये आपको बताना। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर हमारा कर रहे हैं 29 का ऑप्शन नंबर बी उनका राइट आंसर हो गया। यानी कितने सेट्स होते हैं यहाँ देखिए, सेट नंबर हमारा 1 2 3 4, मतलब चार सेट प्रकार के होते हैं, 4 1 2 3 4 प्रकार के जो फिलर गेज के सेट्स होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। अगला हमारा जो क्वेश्चन दिया गया इसमें पूछा गया जो रेडियस और फिलेट गेज बनाने के लिए किस मटेरियल का उपयोग किया जाता है। जो रेडियस और फिलेट जो गेज बनाते हैं उस मटेरियल का नाम बताना है कि जो किससे हम बना सकते हैं। देखिए आप चार ऑप्शन दिए हैं, तो कमेंट करें जल्दी से। तो जो भी करेक्ट कर रहा है ऑप्शन नंबर बी उनका राइट आंसर होगा। यानी कि हम इसमें करते हैं कठोर इस्पात का उपयोग करते हैं। रेडियस जो फ्लैट गेज बनाते हैं उस किस मटेरियल करते हैं, कठोर इस्पात बनाने के लिए करते हैं। तो option number B is correct answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, जिसमें आपसे पूछा गया है, यहाँ दिया गया है जो लेपिंग में एक्स के रूप में चिन्हित भाग है, जैसे कि यहाँ पर जो लेपिंग है इसमें जो एक्स से चिन्हित जो भाग है उसका आपको नाम बताना है। तो सभी साथी कमेंट करेंगे इसका राइट आंसर, और सभी को याद होना चाहिए इसका राइट आंसर। जल्दी से कमेंट करें।
तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number A is correct होगा, यानी कि इसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं, स्लिट, जो होता है स्लिट, स्लिट बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं, स्लिट बोलते हैं, ठीक है। इसको आप याद रखना, क्या बोलते हैं, स्लिट बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। तो क्वेश्चन देख सकते हैं, क्वेश्चन में दिया गया है को जो लैपिंग टूल में प्रदान किया गया जो स्लिट होता है उसका उद्देश्य क्या होता है, मतलब उस लैपिंग टूल में जो स्लिट जो प्रदान किया जाता है उसका जो पर्पस क्या होता है, मेन पर्पस मतलब किस उद्देश्य के लिए बनाया जाता है। ऑप्शन दिए गए, चार ऑप्शन बताना है आपको राइट आंसर। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर हमारा थर्टी टू का बी उनका करेक्ट आंसर हो, यानी इसको क्या करते हैं, विस्तार के लिए, यानी फॉर एक्सपेंशन इसका राइट आंसर मतलब विस्तार करने के लिए हम क्या करते हैं, जो लैपिंग टूल में जो स्लिट का उद्देश्य होता है उसको आप याद रखना, option number B is correct answer हो। और आपकी एग्जाम के लिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। और वीडियो को ज़रूर शेयर करें और चैनल पर अगर पहली बार विजिट करें चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अगला दोस्तों क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपकी एग्जाम के लिए। तो क्वेश्चन में पूछा गया है कि इस ऑपरेशन का क्या नाम है, जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं चित्र में, तो इस ऑपरेशन का नाम बताना है किस तरह का ऑपरेशन हो रहा है। तो जल्दी से नाम बताएं, इसका राइट आंसर कौन सा होगा चार ऑप्शन से। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं हमारा ऑप्शन नंबर डी उनका राइट आंसर हो जाएगा। यानी कि कहने का मतलब है कि यहाँ पर जो है लेपिंग जो लार्ज डायमीटर इसका करेक्ट आंसर होगा। ये जो ऑपरेशन हो रहा है इसको कैसा हो रहा है, लैपिंग लार्ज डायमीटर प्रकार का हो रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा देख सकते हैं, क्वेश्चन पूछा है जो कास्ट आयरन और अलोह मटेरियल में की जो होनिंग, क्या बोलते हैं, होनिंग करने के लिए किस प्रकार के अपघर्षण का उपयोग किया जाता है। तो जैसे ये चार ऑप्शन दिए गए, आपको इसमें से राइट बताना है कौन सा होना चाहिए। तो जल्दी से जल्दी कमेंट करें इसका राइट आंसर। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number C is correct answer हो, यानी कि यहाँ पर आएगा क्या, सिलिकॉन कार्बाइड, इसका सिलिकॉन कार्बाइड जो होगा इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। अगला दोस्तों क्वेश्चन हमारा थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन आ चुका है, इसमें आपको बताना राइट आंसर। क्वेश्चन में पूछा गया कि जो सरफेस हार्डनिंग के लिए किस विधि में सतह स्केल मुक्त होती है, तो किस विधि में होती है उस विधि का आपको नाम बताना है। देखिए यहाँ पर चार विधियाँ दी गई, इनमें से जल्दी से बताइए राइट आंसर कौन सा होगा। और ये दोस्तों आपके एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पिछली बार प्रीवियस एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो जल्दी से बताएँ इसका राइट आंसर थर्टी फाइव का। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number D is correct answer होगा, यानी कि यहाँ आएगा क्या, जो इंडक्शन हार्डनिंग इसका करेक्ट आंसर जो कि क्या करते हैं सरफेस हार्डनिंग में जो विधि जो सतह स्केल में मुक्त होती है वो होती है इंडक्शन हार्डनिंग में होती है। किसमें, इंडक्शन हार्डनिंग, इसको आप याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों ये रहा। क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िएगा फिर इसका राइट आंसर बताइए कि इसमें पूछा गया है यदि स्टील को क्रिटिकल तापमान तक गर्म किया जाता है और भट्टी में बहुत धीरे धीरे ठंडा किया जाता है तो इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं। और दोस्तों ये भी एग्जाम में आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर क्या होगा।
तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर ए उनका करेक्ट होगा। इसे बोलते हैं ए, ए, जो हमारा होता है एनीलिंग, इसका करेक्ट आंसर होगा। क्या होगा? एनीलिंग बोलते हैं। जैसे कि यार स्टील का जो क्रिस्टल होता है तापमान तक गर्म करते हैं और फिर भट्टी में बहुत धीरे धीरे ठंडा किया जाता है, तो इस प्रक्रिया प्रक्रिया को हम क्या बोलते हैं? एनीलिंग बोलते हैं। क्या होता है? एनीलिंग बोलते हैं। इसका right answer option number A is correct answer होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। अगला दोस्तों क्वेश्चन है, ये भी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। इसमें पूछा गया स्टील घटक की संरचना को परिष्कृत मतलब परिष्कृत करने की प्रक्रिया क्या है, तो उस परिष्कृत करने वाली क्रिया है उसका नाम बताना है। तो आपके सामने चार ऑप्शन से देंगे, जो टेम्परिंग है, एनीलिंग होगा या हार्डनिंग होगा या नॉर्मलाइजिंग होगा, तो इसमें से कौन सा राइट हो सकता है? तो जो भी साथी इसका राइट आंसर करेंगे ऑप्शन नंबर डी उनका राइट आंसर होगा। इसको बोलते हैं नॉर्मलाइजिंग, इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन में दोस्तों हमारा 38 नंबर क्वेश्चन दिया गया है कि गर्म जो सॉल्ट बाथ में कौन सा सरफेस हार्डनिंग की विधि की जाती है, उस विधि का आपको नाम बताना है। तो चार ऑप्शंस हैं, इनमें से आपको कमेंट करना राइट आंसर कौन सा होगा। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर करेंगे हमारा 38 का डी करेक्ट आंसर होगा, यानी कि इसमें जो होगा क्या होगा, लिक्विड कार्बोरेसिंग इसका करेक्ट आंसर होगा। और दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने स्टडी ग्रुप में जरूर शेयर करें। अगला दोस्तों हमारा क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन 39 नंबर क्वेश्चन आ चुका है स्क्रीन पर, आपको बताना है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपकी एग्जाम के लिए। इसमें पूछा गया है एक्स से चिन्हित जो भाग है उसका आपको नाम बताना। जैसे कि यहाँ पर एक्स से चिन्हित जो भाग है इसका आपको नाम बताना। तो जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर क्या सा होना, कौन सा होना चाहिए। तो सभी साथी ये आपके लिए होमवर्क रहेगा, इस क्वेश्चन का आपको आंसर बताना है कि जो एक्स से चिन्हित जो भाग है इसका राइट आंसर कौन सा होगा चार ऑप्शन में से। तो जो भी साथी इसका नाम राइट आंसर कमेंट करेगा मैं उसका नाम नेक्स्ट वीडियो में लूँगा और जो आपका इसका जो आंसर है मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगा। तो वो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगे, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने स्टडी ग्रुप व्हाट्सएप ग्रुप में जरूर शेयर करें। अगर चैनल पर और पहली बार विजिट करें चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जिससे कि नोटिफिकेशन आपको पास तुरंत पहुँच सके। Thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।